नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके official YouTube channel GURUji Special Classes में। मैं हूं NIMAI SANA, आपके समक्ष उपस्थित हूं psychology विषय वस्तु को लेकर। स्टूडेंट्स, लास्ट क्लासेस में हम Practiceset सेकंड को कवर कर चुके थे। आज की क्लास में हम नेक्स्ट Practiceset UPTET specials के नाम से कवर करेंगे। जैसे कि मैंने आपको पहले ही सिलेबस वाले वीडियो में बता दिया था कि हम सबसे पहले कंटेंट कवर करेंगे, उसके बाद Practiceset 1 कवर करेंगे, उसके बाद सेकंड कवर करेंगे और उसके बाद हम एक Practiceset लेके आएंगे जो UP-TET स्पेशल के नाम से होगा। तो वैसे ही आज हम UP-TET स्पेशल्स वाले Practiceset को कवर करेंगे, जिसमें 2011 से लेकर अब तक जितने भी प्रश्न आयोग द्वारा पूछे गए हैं उन्हीं प्रश्नों का कलेक्शन होगा। तो चलिए start करते हैं और देखते हैं कि आयोग आपसे किस प्रकार से प्रश्न पूछते हैं। तो चलिए start करते हैं और देखते हैं। फर्स्ट प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, विकास के परिणाम स्वरूप नवीन विशेषताएं और नवीन योग्यताएं प्रकट होती है, यह कथन किसने दिया? देखिए, विकास जो Development है इसके परिणाम स्वरूप नवीन विशेषताएं और नवीन योग्यताएं प्रकट होती है, यह कथन किसने दिया? तो ऑप्शन फर्स्ट है गैसले ने, ऑप्शन सेकंड है हरलॉक ने, ऑप्शन थर्ड है मेरेडिथ ने और ऑप्शन फोर्थ है डगलस और हॉलैंड ने। तो स्टूडेंट, जैसे कि हमने पढ़ा था कि जो बाल्यावस्था है उसको दो भागों में डिवाइड किया हरलॉक साहब ने। तो हरलॉक साहब ने सबसे ज़्यादा Development पर बात की है और उन्होंने ये कहा है कि जैसे जैसे बच्चा गर्भावस्था से लेकर मृत्यु तक उसकी विकास जो है वो एक निश्चित क्रम में चलती है, तो एक अवस्था का प्रभाव उसकी दूसरी अवस्था पर पड़ता है। तो इसी के आधार पर उन्होंने बताया था कि विकास के परिणाम स्वरूप, यानी कि जब एक अवस्था से बच्चा दूसरी अवस्था में प्रवेश करता है तो उसके रिजल्ट के अकॉर्डिंग, मतलब धीरे-धीरे वो चीज़ों को सीखता जाता है, यानी कि उसका Development होता जाता है। तो जैसे-जैसे उसके सामने नवीन विशेषताएं आते जाते हैं उसी हिसाब से वो नवीन योग्यताओं को डेवलप कर पाता है। तो यह कथन आपके हरलॉक साहब के द्वारा दिया गया था। जैसे कि ये अक्टूबर 2017 में आपसे ये प्रश्न पूछा गया है कि विकास के परिणाम स्वरूप नवीन विशेषताएं और नवीन योग्यताएं प्रकट होती है, तो यह कथन किसका है? तो यह कथन आपके हरलॉक साहब का है। I hope आपको क्वेश्चंस पता चल गया होगा कि UP-TET वाले थोड़े जो है वो फैक्चुअल क्वेश्चंस भी पूछते हैं कि विकास से रिलेटेड इस कथन को किसने दिया है। तो इसी टाइप से भी आपसे प्रश्न पूछे जाते हैं। और जैसे कि मैंने आपको Development पढ़ाया हुआ है तो उसमें मैंने आपको हरलॉक के बारे में बताया कि हरलॉक साहब ने बाल्यावस्था को डिफाइन किया है। तो आपको आइडिया हो जाना चाहिए कि जो Development से रिलेटेड हरलॉक साहब ही हम पढ़कर आए हैं, तो इसका मतलब Development के बारे में जो सबसे ज़्यादा बातें की है वो हरलॉक साहब के द्वारा की गई है। I hope आपको फर्स्ट क्वेश्चंस क्लियर हो गए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चंस पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चंस में आपसे क्या पूछा जा रहा है। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है बाल विकास में, यानी कि जब आप चाइल्ड Development करते हैं तो उसमें क्या करते हैं, प्रक्रिया पर बल है या वातावरण और अनुभव की भूमिका पर बल है या गर्भावस्था से किशोरावस्था तक अध्ययन होता है या उपयुक्त सभी। तो देखिए स्टूडेंट, जब आप बाल विकास करते हैं तो प्रोसेस पर बल है या वातावरण और अनुभव की भूमिका पर बल है, ये कि इस तरीके की हम बातचीत नहीं करते हैं। आपको पता है कि बाल विकास में आप क्या करते हैं, तो गर्भावस्था से लेकर किशोरावस्था तक अध्ययन करते हैं। एक होता है आपका Development, दो टाइप से हम पढ़ते हैं, एक होता है मानव विकास, दूसरा होता है बाल विकास।
अब जो मानव विकास होते हैं उसमें आप ओल्ड एज तक भी स्टडी करते हैं, बट जो आप चाइल्ड Development जो आपके सिलेबस में है, जो आपको पढ़ना है, वो सिर्फ क्या करना है कि गर्भ अवस्था से लेकर किशोरावस्था तक आप स्टडी करते हैं, क्योंकि आपके समक्ष इसी एज ग्रुप के बच्चे ही होंगे, तो उन बच्चों को आपको किस तरीके से डील करना है, इसीलिए आप Development को खासकर पढ़ रहे हैं। तो इसका मतलब बाल विकास में आप क्या करते हैं, गर्भावस्था से किशोरावस्था तक अध्ययन होता है, तो इसीलिए ऑप्शन उपयुक्त सभी भी नहीं होंगे, क्योंकि ऊपर के दो ऑप्शन जो है वो नेगेटिव है। I hope आपको ये क्वेश्चन भी क्लियर हो गया होगा कि बाल विकास में आप क्या करते हैं, गर्भावस्था से किशोरावस्था तक अध्ययन करते हैं। जैसे कि मैंने आपको Development में बहुत अच्छे से क्लियर किया है, इंपॉर्टेंट पॉइंट के फॉर्म में था। बाल विकास में आप क्या करते हैं, बाल विकास क्या होता है, तो उसके दो डेफिनेशंस मैंने बताए थे, गर्भावस्था से लेकर किशोरावस्था के, किशोरावस्था तक जब हम अध्ययन करते हैं तो उसी को ही हम क्या बोलते हैं, बाल विकास बोलते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चंस पर और देखते हैं कि थर्ड क्वेश्चंस में आपसे किस तरीके से प्रश्न पूछे जा रहे हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है बाल विकास का अध्ययन क्षेत्र। देखिए जो आप चाइल्ड Development पढ़ रहे हैं इसका जो अध्ययन क्षेत्र होता है, यानी कि जो जिस क्षेत्र के बारे में आप अध्ययन करते हैं, तो ऑप्शन फर्स्ट है बाल विकास की विभिन्न अवस्थाओं का अध्ययन। सही बात है कि आप बाल विकास की विभिन्न अवस्थाओं यानी कि आप अलग अलग स्टेजेस के बारे में पढ़कर आए हैं, सही बात है। वातावरण का बाल विकास पर पड़ने वाले प्रभावों का अध्ययन, बिल्कुल सही बात है। वातावरण का यानी कि एनवायरनमेंट का बाल विकास पर क्या पड़ता है, इफेक्ट पड़ता है। आप जिस तरीके के एनवायरनमेंट क्रिएट करके देंगे बच्चे का Development उसी वे में होगा। मान लीजिए कि आप बच्चे को पढ़ा ही नहीं रहे, आप ऐसे एनवायरनमेंट बच्चे के सामने रख रहे हैं कि बच्चा सिर्फ क्या कर रहा है, कॉपी कर रहा है, नहीं नोटबुक में काम पूरा कर रहा है, तो उसका मतलब उस बच्चे का Development भी वैसा ही होगा। जब वो बच्चा आगे बढ़कर किसी छोटे को गाइड करने जाएगा तो वो भी सिर्फ वर्क ही करता रहेगा, कोई चीज़ें ना तो समझाएगा, क्योंकि उसको ही इस तरीके से कराया गया है। तो कहीं ना कहीं वातावरण का क्या होता है, बाल विकास पर बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है, इस बात को आपको ध्यान रखना है। और व्यक्तिगत विभिन्नताओं का अध्ययन। देखिए स्टूडेंट्स, मैंने आपको क्लियर किया था कि हम चाइल्ड Development पढ़ेंगे जो 15 मार्क्स का होगा, जिसमें मैंने लगभग लगभग आपको 16 से 17 चैप्टर बताए थे कि आयोग ये 16-17 चैप्टर आपसे चाइल्ड Development से रिलेटेड पूछते हैं। और यहाँ से हर चैप्टर से मैंने आपको मेंशन किया था कि किस चैप्टर से एक से दो प्रश्न पूछे जाएंगे और किससे दो से तीन प्रश्न पूछे जाएंगे। और जब मैंने आपको सिलेबस बताया था तो उस सिलेबस में मैंने आपको बताया था एक टॉपिक आपका आता है इंडिविजुअल डिफरेंसेस, व्यक्तिगत विभिन्नता, जहां से हर पेपर में आपसे एक से दो प्रश्न पूछे जाते हैं। तो देखिए ये व्यक्तिगत विभिन्नता का भी आप क्या करते हैं, चाइल्ड Development में अध्ययन करते हैं, है कि नहीं। और मैंने आपको फर्स्ट वीडियो जो सिलेबस है आपका, वो जब आप अच्छे से देखेंगे तब आपको क्लियर हो गया होगा। अगर आपने नहीं देखा है तो आप मेरे प्लेलिस्ट पे जाकर पूरा सिलेबस का जो वीडियो है, फर्स्ट वीडियो, उसे देखिए, तो उससे आपको आइडिया हो जाएगा कि आपको इस UP-TET में सीडीपी से रिलेटेड क्या पढ़ना है। और मैं बिल्कुल उसके सीक्वेंस वाइज ही आपको करा रहा हूँ, जैसे मैंने आपको बताया है सिलेबस वाले वीडियो में, उसी के अकॉर्डिंग ही चल रहा हूँ, जो मेरी प्लानिंग है। ठीक, तो आप क्या करते हैं, बाल विकास के अध्ययन में आप विभिन्न अवस्थाओं के बारे में भी पढ़ते हैं, आप वातावरण के बारे में भी पढ़ते हैं और आप व्यक्तिगत विभिन्नताओं का भी अध्ययन करते हैं। इसका मतलब बाल विकास का अध्ययन क्षेत्र तो उपयुक्त सभी होना चाहिए, क्योंकि ये सारे के सारे पॉजिटिव पॉइंट्स हैं। तो देखिए स्टूडेंट्स, ये था आपके प्रश्न जो सिलेबस पर मुझे प्रश्न क्यों बनाने चाहिए थे, क्योंकि जब आप सिलेबस वाले वीडियो को देखेंगे तब आपको रियलाइज हो जाएगा कि आपको क्या क्या पढ़ना है। और आप जो थर्ड टॉपिक पढ़ने वाले ना, बाल विकास का, यानी कि विकास और वातावरण का किस तरीके से बच्चे के वातावरण का किस तरीके से प्रभाव होता है बच्चे के विकास पर और अनुवांशिकता का किस तरीके से प्रभाव होता है बच्चे के विकास पर, ये आपका थर्ड टॉपिक है। तो कहीं ना कहीं आपका वातावरण क्या करती है, बालक के बाल विकास को क्या करती है, प्रभावित करती है। इसका मतलब आपको इस बारे में भी ध्यान होना चाहिए। तो देखिए सिलेबस से रिलेटेड प्रश्न है, अगर आपने अच्छे से चीज़ों को एनालाइज किया होगा तो आप इस प्रश्न का आंसर बहुत आसानी से दे सकते हैं। और ये आपके UP-TET 2014 में पूछा गया प्रश्न है। जैसे कि मैंने आपको बता रखा था कि सारे प्रश्न आपके एग्जाम से रिलेटेड होंगे, सभी आपके एग्जाम्स में आए हुए हैं। I hope आपको मेरी बातें समझ आ रही होगी कि आयोग आपसे किस तरीके से प्रश्न पूछ रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं फोर्थ क्वेश्चन आपके लिए क्या है। तो सर्वाधिक उपयुक्त जीवित रहता है का सिद्धांत है, यानी सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, यानी कि इसमें सर्वाधिक उपयुक्त जीवित रहता है का सिद्धांत किसने दिया, यानी सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट का सिद्धांत जो है ये प्रिंसिपल किसने दिया। तो एक है लैमार्क, दूसरा है हैरिसन, तीसरा है डार्विन और चौथा है मैकडोगल। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर देखिए सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट जो है इसको इन्होंने हिंदी में डबिंग किया है आयोग ने, सर्वाधिक उपयुक्त जीवित रहता है, यानी कि आप जब सेंटेंस को पढ़ेंगे तो आपको सही तरीके से जो है सेंटेंस का रूपांतरण जो है हिंदी में किया गया है वो सही तरीके से नहीं किया गया है, जिस वजह से आपको थोड़ा अटपटा भी लग रहा होगा। लेकिन इंग्लिश में इन्होंने जो सिद्धांत दिए हैं वो है survival of the fittest. Fittest का मतलब ये हो गया उपयुक्त, और सर्वाइव का मतलब होता है कि आप किस तरीके से अपने जीवन को आगे की ओर सर्वाइव करते हैं, आगे की ओर बढ़ते हैं। तो इसका सिद्धांत किसने दिया, तो इसका सिद्धांत दिया आपके डार्विन साहब ने। डार्विन साहब ने आपसे ये कहा है कि आप Development के बारे में इस तरीके से चीज़ों को जानें और अपने आप को इस तरीके से ढालें कि जब आप एक स्टेजेस से दूसरे स्टेजेस में प्रवेश करेंगे तो आप अपने आप को एडजस्ट कर पाए, क्योंकि ऐसा ना हो कि आप अपने आप को इस तरीके से ना ढाल पाए एक माहौल से दूसरे माहौल में, तो आप जो है अपनी लाइफ को आगे नहीं बढ़ा सकते। तो इसीलिए आपको अपने आप को इस तरीके से ढालना होगा, मतलब अपने आप को इस तरीके से विकसित करना होगा, इस तरीके से Development करना होगा कि जब भी आपकी लाइफ में चेंजेस आए तो आप जो है अपने आप को एडजस्ट कर पाए, आप अपने आप को सर्वाइव कर पाए। इसीलिए उन्होंने सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट का जो सिद्धांत है वो दिया था। तो ये ध्यान रखेंगे, ये चार्ल्स डार्विन द्वारा दिया गया है। ठीक, चलिए स्टूडेंट नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्थ आपके लिए है, निम्न में से कौन सी बात की बाल्यावस्था के बौद्धिक विकास की विशेषता नहीं है। यहाँ पर विकास शब्द नहीं आएगा, तो निम्न में से कौन सी बात की बाल्यावस्था के बौद्धिक विकास की विशेषता नहीं है। देखिए बाद की बाल्यावस्था नहीं, बाल्यावस्था के बाद की अवस्था के बारे में बात की जा रही है। इसका मतलब बाल्यावस्था के बाद क्या आता है आपको पता है, बाल्यावस्था के बाद आपका किशोरावस्था आता है। तो किशोरावस्था के बौद्धिक विकास की विशेषता नहीं है, वर्डिंग ध्यान रखिएगा, बौद्धिक विकास की विशेषता नहीं है, यानी कि किशोरावस्था में जो बच्चे की इंटेलिजेंस Development होते हैं तो उसमें क्या नहीं होता। तो देखिए भविष्य की योजना की सूझबूझ, ऑप्शन सेकंड है विज्ञान की काल्पनिक कथाओं में अधिक रुचि और बढ़ती हुई तार्किक शक्ति, और फोर्थ ऑप्शन है काल्पनिक भयों का अंत। तो स्टूडेंट देखिए जब बच्चा किशोरावस्था में जाता है तो मैंने आपको बता रखा है कि बच्चे जो है वो एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग करना शुरू कर देते हैं, यानी कि जो काल्पनिक सोच है उसको डेवलप करना शुरू कर देते हैं। जैसे मैंने आपको बताया था कंटेंट के दौरान जब हम टॉपिक पर डिस्कशंस कर रहे थे कि बच्चा जैसे ईमानदारी शब्द है तो बच्चा इस समय ईमानदारी को समझना सीख जाता है कि ईमानदारी को तो आप कभी देख नहीं सकते बट उसको फील करना। तो ईमानदारी का मतलब ऐसा व्यक्ति जो किसी के साथ छल कपट या झूठ नहीं बोलता, वो व्यक्ति ईमानदार होता है। तो इस तरीके से ईमानदार को तो आप देख नहीं सकते बट ईमानदारी को फील कर सकते हो। तो ये जो शब्द है ईमानदारी, एक काल्पनिक शब्द है। तो काल्पनिक कथाओं में बच्चा इस स्टेज में जब आता है तो वो रुचि लेना स्टार्ट करता है, ठीक है, यानी कि वो काल्पनिक चीज़ों के बारे में सोचना प्रारंभ करता है और जब आप उसके सामने इस तरीके की बातचीत करते हैं तो उसमें इंटरेस्ट लेना शुरू कर देता है। दूसरा होता है बढ़ती हुई तार्किक शक्ति। जब बच्चा एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग कर पाता है और आप आप उससे किसी मुद्दे पर बात करेंगे तो अपनी सोच विकसित कर लेता है इस स्टेज में, या सोच विकसित करना प्रारंभ कर देता है, तो कुछ ना कुछ आपके साथ तर्क कर सकता है, यानी कि उसकी जो रीजनिंग एबिलिटी है, मतलब इसका इस समय Development जो है कॉग्निटिव Development बहुत तेजी से होता है। वो एब्स्ट्रैक्ट चीज़ों के बारे में जो उसके सामने नहीं है उसके बारे में भी वो सोच सकता है, तो कहीं ना कहीं उससे रिलेटेड वो तर्क भी कर सकता है। इसका मतलब ये ऑप्शन भी आपके लिए सही है। और काल्पनिक भयों का अंत, देखिए जब बच्चा छोटा होता है तो उसके घर के पेरेंट्स जो होते हैं वो बच्चे को डराते हैं, जैसे भूत से या फिर बंदरों से। बहुत सारे परिवार में ऐसा होता है, ठीक है। हालांकि मेरे हिसाब से आपको कभी भी बच्चे को इस तरीके से डराना नहीं चाहिए, क्योंकि डराने से बच्चे का Development सही तरीके से नहीं हो पाता है। लेकिन फिर भी मान लीजिए बच्चा जब शैतानी करता है तो आप, आप, आप कुछ ऐसे शब्दों का प्रयोग करते हैं जैसे भूत, तो भूत से क्या करता है बच्चा जीवन में कभी भूत को नहीं देखता, बट वो भूत नाम से ही वो डरना शुरू कर देता है, ठीक है। तो जब बच्चा किशोरावस्था में आता है और उसका Development होता है तो देखता है कि मैंने जीवन में कभी भूत को देखा तो है नहीं, अभी जो है हम बहुत सारी चीज़ों को देखते हैं और उसका एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग डेवलप होता है, तो कहीं ना कहीं जो उससे भूत से रिलेटेड जो वो बचपन से डरता आ रहा है उस चीज़ का क्या हो जाता है, अंत हो जाता है। तो इसका मतलब ये बात भी सही है कि जब बच्चा किशोरावस्था में आता है तो काल्पनिक भयों का अंत होता है, यानी कि तीनों ऑप्शन तो सही है। लेकिन भविष्य की योजना की सूझबूझ, देखिए बच्चा भी किशोरावस्था में आता है और किशोरावस्था मैंने आपको बता रखा है बारह से अट्ठारह वर्ष, तो बच्चा बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह साल के जितने भी बच्चे होंगे वो सब किशोरावस्था में होंगे। और बच्चे इस समय जो है इतने मिच्योर नहीं होते हैं कि वो अपने फ्यूचर की प्लानिंग कर ले, समझदारी से कर ले, इस तरीके के गुण अभी बच्चे में डेवलप नहीं हो पाते। ये तब होता है जब बच्चा वयस्क अवस्था में प्रवेश करता है। तो इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया था कि निम्न में से कौन सी बात की बाल्यावस्था के बौद्धिक विकास की विशेषता नहीं है, तो बाकी तीनों विशेषताएं हैं, बट भविष्य की योजना की सूझबूझ जो है ये बौद्धिक विकास की विशेषता नहीं है, ठीक। तो I hope आपको पॉइंट क्लियर हो गए होंगे कि फिफ्थ क्वेश्चन भी आपसे किस तरीके से पूछा गया है। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं सिक्स्थ क्वेश्चन आपके लिए क्या है। तो सिक्स्थ क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि गिरोह अवस्था, देखिए गैंग एज किस आयु वर्ग एवं विलंब विकास से संबंधित है। आप मुझे बताइए जब हम कंटेंट पर डिस्कशंस कर रहे थे तो गैंग एज किसे कहते हैं, कौन से स्टेज को हम गैंग एज कहते हैं, ठीक। तो गैंग एज हम किसे कह रहे थे, गैंग एज आपका था छह से लेकर बारह वर्ष। मैंने आपको बताया था कि हरलॉक साहब ने बाल्यावस्था को दो भागों में डिवाइड किया है, एक था दो से छह वर्ष पूर्व बाल्यावस्था और दूसरा था छह से बारह वर्ष आपका था उत्तर बाल्यावस्था। और मैंने आपको ये बताया था कि ये जो होता है ये प्री गैंग एज होता है, यानी गैंग एज से पहले की अवस्था। तो इस समय तो बच्चा ग्रुप नहीं बनाता है, लेकिन गैंग एज, गैंग एज छह से बारह वर्ष की अवस्था। अब देखिए ऑप्शन में आपके लिए है सोलह से उन्नीस, तो इस ये तो हो नहीं सकता। ऑप्शन नंबर डी भी है आपके सोलह से उन्नीस, तो ये भी नहीं हो सकता। ठीक है, यहाँ पर जो क्वेश्चन है वो क्रम में पूछे गए। एक तो आपसे आयु वर्ग पूछा गया है और एक आपसे पूछा गया कि विलंब विकास से संबंधित है। तो देखिए सोलह से उन्नीस दोनों ऑप्शन गलत हो गए। ठीक, बाकी बच्चा तीन से छह वर्ष, इस समय बच्चा आपको पता है प्री गैंग एज में होता है, यानी कि गैंग नहीं बनाता, बच्चा घर के अंदर ही रहता है। तो इसका मतलब छह से बारह वर्ष किससे रिलेट कर रहा है, आठ से लेकर दस वर्ष से रिलेट कर रहा है। इसका मतलब ये आंसर जो है इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा आठ से दस वर्ष। और जब बच्चा आठ से दस वर्ष में होता है, यानी कि जब बच्चा गैंग बनाता है, अपने पड़ोसी बच्चों के साथ ग्रुप में खेलता है, तो आपको पता है कि अगर बच्चा पांच बच्चों के साथ खेल रहा है और बच्चा अगर दूसरा बच्चा दस बच्चों के साथ खेल रहा है, तो जो जितने ज़्यादा बच्चों के साथ खेलेगा उसका सामाजिकरण यानी सामाजिक Development भी उतना ही ज़्यादा होगा। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर है आठ से दस वर्ष एवं सामाजिकरण। देखिए क्वेश्चन में आपसे पूछा गया था कि गैंग, गैंग एज किस आयु वर्ग, तो आयु वर्ग की बात आ रही है तो आठ से दस वर्ष, ठीक है। और विलंब विकास से संबंधित है, तो विलंब विकास, विलंब विकास का मतलब विलंब विकास से संबंधित है, तो इस समय जो विकास होता है बच्चे का क्या होता है, सामाजिकरण। तो इस सिक्स क्वेश्चन का राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आपसे सेवेंथ क्वेश्चन में क्या पूछे जा रहे हैं। तो सेवेंथ क्वेश्चन देखिए, संज्ञानात्मक विकास के चार चरणों संवेदी पेशीय, पूर्व संक्रियात्मक और औपचारिक संक्रियात्मक की पहचान की गई है। चार चरण, एक तो संवेदी पेशीय है, एक पूर्व संक्रियात्मक है और एक औपचारिक संक्रियात्मक की पहचान की गई है। ऑप्शन ए है हिलगर्ड द्वारा, स्टॉट द्वारा, हरलॉक द्वारा और पियाजे द्वारा। अब मैं आपको एक बात और बता दूं, देखिए मैंने जब आपको सिलेबस पर डिस्कशंस किया था आपके साथ, तो मैंने आपको बताया था कि इस सीडीपी के सिलेबस में आप सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जिस साइकोलॉजिस्ट को पढ़ेंगे वो है पियाजे, ठीक है। तो पियाजे को आप डिटेल में पढ़ेंगे और पियाजे इतना इंपॉर्टेंट है कि यहाँ से दो से तीन प्रश्न हर पेपर में पूछे जाते हैं। तो स्टूडेंट जब हम पियाजे की थ्योरी को पढ़ेंगे यानी कॉग्निटिव Development थ्योरी को पढ़ेंगे तो आपको रियलाइज हो जाएगा पियाजे से रिलेटेड हम इतना इंपॉर्टेंट क्यों बता रहे हैं और यहाँ से प्रश्न किस तरीके से पूछे जाते हैं। मैं आपको एक ओवरव्यू दे दूँ तो पियाजे ने अपनी जो थ्योरी है उसको चार चरणों में डिवाइड किया है। एक होता है संवेदी पेशी अवस्था, दूसरा होता है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, तीसरा होता है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था और चौथा होता है औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, ठीक है। तो जब आप पियाजे को पढ़ेंगे तब आपको रियलाइज हो जाएगा, लेकिन वो भी Development से रिलेटेड है, इसलिए ये जून 2013 में आपसे पूछा गया है कि संज्ञानात्मक विकास के चार चरणों में संवेदी पेशीय, पूर्व संक्रियात्मक, औपचारिक संक्रियात्मक की पहचान किसके द्वारा की गई है, तो राइट ऑप्शन आपका पियाजे द्वारा हो जाएगा। हालांकि ये क्वेश्चन आपके Development से आ चुके हैं, लेकिन इसको हम डिटेल में पढ़ेंगे जब आप पियाजे के कॉग्निटिव Development थ्योरी को कवर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि एट्थ क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा जा रहा है। तो हॉल का सिद्धांत, देखिए हॉल का सिद्धांत आपसे क्या पूछ रहा है, तो हॉल का सिद्धांत निम्न में किसकी व्याख्या करता है, हॉल का सिद्धांत निम्न में किसकी व्याख्या करता है। तो देखिए हॉल का सिद्धांत निम्न में किसकी व्याख्या करता है, हॉल का सिद्धांत निम्न में किसकी व्याख्या करता है, बुद्धि की प्रकृति का, अधिगम में अभिप्रेरणा की भूमिका का, या मूल्यों का विकास का, किशोरावस्था का विकास। ठीक, तो देखिए हॉल का सिद्धांत, यहाँ पर है बात स्टैनले हॉल की की जा रही है, ठीक है।
स्टैनले हॉल, जिन्होंने 1904 में अपनी एक पुस्तक पब्लिश की थी, ठीक है, और उस पुस्तक का नाम था एडोलसेंस, किशोरावस्था, ठीक। और उन्होंने उस पुस्तक में कहा था कि जो बच्चे की किशोरावस्था होती है उसे तनाव एवं तूफान का काल कहते हैं। और स्टूडेंट, जब हम Development टॉपिक पर डिस्कशंस कर रहे थे तो आपने देखा होगा कि हमने कॉग्निट, हमने जो किशोरावस्था पर बात की थी तो उसमें लिखा था एक पॉइंट कि तनाव एवं तूफान का काल भी कहते हैं किशोरावस्था को। तो जो तनाव एवं तूफान का काल कहते हैं, ये जो कथन है ये वो किसके द्वारा दिया गया है, तो वो दिया गया है स्टेनले हॉल के द्वारा, जिन्होंने सन 1904 में एक पुस्तक की रचना की थी और उस पुस्तक का ना, नाम था किशोरावस्था। तो इन्होंने क्वेश्चन में आपसे पूछा है कि हॉल का सिद्धांत निम्न में किसकी व्याख्या करता है, तो हॉल का सिद्धांत निम्न में व्याख्या करता है किशोरावस्था का विकास का, ठीक है। I hope आपको एट्थ क्वेश्चन भी क्लियर हो गया होगा। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आपसे नाइन्थ क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है। चलिए देखते हैं नाइन्थ क्वेश्चन में आपसे क्या पूछ रहे हैं। विद्रोह की भावना की प्रवृत्ति निम्न में से किस अवस्था से संबंधित है, यानी विद्रोह की भावना, विद्रोह की भावना का मतलब होता है कि प्रतिशोध, यानी कि अगर किस विद्रोह की भावना की प्रवृत्ति यानी कि इस तरीके की जो गतिविधियां हैं वो किस अवस्था से संबंधित है, यानी किस अवस्था के बच्चे विद्रोह करते हैं, यानी लड़ाई झगड़े करते हैं। तो आपको पता है बाल्यावस्था के बच्चे लड़ाई झगड़े करते हैं बट उतना नहीं करते। दूसरा ऑप्शन है आपके लिए शैशवावस्था, ठीक है, तो इस स्टेज में बच्चा तो लड़ाई झगड़ा करता ही नहीं है किसी से भी। एक है आपके लिए पूर्व किशोरावस्था और दूसरा है मध्य किशोरावस्था। तो ऑप्शन फर्स्ट एंड सेकंड तो गलत हो गया, क्योंकि बच्चे लड़ाई झगड़े कब करते हैं, तो आपको पता है बच्चे लड़ाई झगड़े किशोरावस्था में आकर करते हैं। अब हम ये देखना चाहते हैं कि पूर्व किशोरावस्था में या मध्य किशोरावस्था में, यानी क्वेश्चन थोड़ा सा टिपिकल आपको कंफ्यूज कर सकता है। तो देखिए जो बच्चे का टाइम पीरियड होता है बारह से अट्ठारह वर्ष, वो किशोरावस्था का होता है। अगर सीधा सीधा सिर्फ ऑप्शन हो जाता किशोरावस्था तो हम किशोरावस्था के साथ जाते, बट क्वेश्चन में थोड़ा सा इन्होंने और ज़्यादा आपको टेंशन दे दिया कि पूर्व किशोरावस्था के साथ जाए या मध्य किशोरावस्था के साथ। तो देखिए जब 12 से 18 है तो 12 से 14 हो जाएगा, ठीक, 14 से 16 भी हो जाएगा और 16 से 18 भी हो जाएगा। इसको अगर हम तीन भागों में बांटें तो ये होता है पूर्व किशोरावस्था, ये होता है मध्य किशोरावस्था और ये होता है आपका उत्तर किशोरावस्था, ठीक। तो अगर आपसे पूछा जाए कि विद्रोह की भावना की प्रवृत्ति निम्न में से किस अवस्था से संबंधित है, यानी किस अवस्था में बच्चे सबसे ज्यादा लड़ाई झगड़े करते हैं, तो जैसे जैसे बच्चा किशोरावस्था में आता है तो वो अनमेच्योर होता है। अनमेच्योर का मतलब ये होता है कि वो अपनी प्रॉब्लम को solve नहीं कर पाता, और जब व्यक्ति कोई अपनी प्रॉब्लम को solve नहीं कर पाता है तो उसमें गुस्सा आना स्वाभाविक सी बात है। जब आप भी आज की डेट में जब आप अपनी प्रॉब्लम को कभी solve नहीं कर पाते और आप टेंशन में होते हैं तो आपको गुस्सा जरूर आता है। और इस स्टेज में जब बच्चा आता है तो उसकी एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग तो डेवलप होनी स्टार्ट हो जाती है, बट उसके सामने बहुत सारे चैलेंजेस आते हैं, बहुत सारे प्रॉब्लम्स आते हैं, और उन प्रॉब्लमों को जब बच्चा solve नहीं कर पाता है तो वो विद्रोह करना शुरू कर देता है। अब अगर हम बात करें बारह से चौदह वर्ष में बच्चा सबसे ज़्यादा विद्रोह करेगा कि चौदह से सोलह में, सोलह से अट्ठारह में, तो जैसे जैसे बच्चा धीरे धीरे आगे बढ़ेगा तो वो मिच्योर होना स्टार्ट करेगा। बारह से चौदह में वो कम प्रॉब्लमों को solve कर पा रहा था, जब चौदह से सोलह में गया तो वो थोड़े ज़्यादा प्रॉब्लम solve करने लगा, और जब सोलह से अट्ठारह में गया तो लगभग अधिकतर प्रॉब्लम को solve कर लेता है। तो जब वो प्रॉब्लम को solve कर लेगा तो विद्रोह की भावना उसकी कम हो जाएगी। तो अगर हम इस स्टेज में देखें तो बच्चा जो है बारह से चौदह वर्ष यानी जब वो स्टार्टिंग की किशोरावस्था में होता है तो उस समय वो प्रॉब्लम्स को solve नहीं कर पाता है और उस समय वो ज़्यादा विद्रोह करना शुरू करता है। तो अगर आप इसमें कंफ्यूज हो रहे हैं मध्य किशोरावस्था पूर्व किशोरावस्था में, तो आप किसके साथ जाना पसंद करेंगे? जब आपके सामने है पूर्व किशोरावस्था तो, तो पहले आप प्रेफर करेंगे पूर्व किशोरावस्था को, और यही इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। ठीक है, तो विद्रोह की भावना की प्रवृत्ति निम्न में से किस अवस्था से संबंधित है? तो सीधा सीधा पूर्व किशोरावस्था से। स्टूडेंट ये क्वेश्चन थोड़े टिपिकल क्वेश्चन है, लेवल थोड़ा अप है और आयोग इसी तरीके से आपसे प्रश्न पूछकर आपको फंसाना चाहती है, क्योंकि अगर मान लीजिए सीधा सीधा ऑप्शन आता बाल्यावस्था, शैशवावस्था, किशोरावस्था या गर्भावस्था, तो आप सीधा किशोरावस्था पर जाते, क्योंकि बच्चा इस स्टेज में जब भी आता है तो लड़ाई करता है। बट यहाँ पर आपको क्वेश्चन में फंसाने के लिए उन्होंने पूर्व और मध्य शब्द को ऐड कर दिया। ठीक, तो I hope आपको पॉइंट क्लियर हो गए होंगे। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं टेंथ क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा जा रहा है। तो टेंथ क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि विकास की किस अवस्था में बुद्धि का अधिकतम विकास होता है। तो आप देखना चाहते हैं कि विकास की किस स्टेज में इंटेलिजेंसी का सबसे ज्यादा Development होता है, आपको ये बताना है। तो ऑप्शन फर्स्ट है बाल्यावस्था में, ऑप्शन सेकंड है शैशवावस्था में, ऑप्शन थर्ड है किशोरावस्था में और ऑप्शन फोर्थ है प्रौढ़ावस्था में। अब चारों ऑप्शन से आप देखकर आप पॉइंट आउट कर सकते हैं कि बाल्यावस्था नहीं होगा, शैशवावस्था नहीं होगा। अब किशोरावस्था प्रौढ़ावस्था में अगर आप जाएंगे तो हो सकता है बहुत सारे स्टूडेंट जो है वो प्रौढ़ावस्था के साथ जाए, लेकिन जैसे वो प्रौढ़ावस्था के साथ जाएंगे तो उनका क्वेश्चन गलत हो जाएगा। क्यों गलत होगा, इसके पीछे का रीजन देखिए। अगर आपसे ये पूछा जाता है क्वेश्चन में कि विकास की किस अवस्था में बुद्धि का विकास पूर्ण होता है, तो प्रौढ़ावस्था में बच्चा जो, जो है वो मिच्योर हो चुका होता है, यानी कि उसका बुद्धि जो है वो बिल्कुल डेवलप हो चुका है। लेकिन इन्होंने आपसे पूछा है कि विकास की किस अवस्था में बुद्धि का अधिकतम विकास होता है। इस समय तो बच्चा मिच्योर हो चुका है, इस समय इसकी इंटेलिजेंसी पर आपको शक नहीं होना चाहिए कि प्रौढ़ावस्था यानी वयस्क अवस्था में बच्चा जो है वो बिल्कुल मिच्योर हो चुका होता है। जिस स्टेज में अभी हम है वो क्या है, प्रौढ़ावस्था है। ठीक है, तो अभी तो हम मिच्योर है, अभी हमारा विकास सबसे अधिकतम होगा, विकास तो हमारा निरंतर होगा, लेकिन अभी तक जो बेसिक्स विकास है वो हमारे लगभग हो चुके हैं और अभी हम मिच्योर हैं, तो इस समय तो अधिकतम विकास नहीं होगा। ठीक है, तो अधिकतम विकास किस स्टेज में होता है, किशोरावस्था में, क्योंकि बाकी सारे Development तो आपके हो चुके होते हैं। ठीक है, लेकिन जैसे आप किशोरावस्था में आते हैं तो आप एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग करना शुरू कर देते हैं और सबसे ज्यादा जो आपको परेशान करता है वो एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग करता है, यानी कि जो चीज आपके सामने नहीं है आप उसके बारे में भी समझ विकसित कर पाए। तो इसका मतलब आपसे पूछा जा रहा है कि बुद्धि का अधिकतम विकास किस स्टेज में होता है, तो बुद्धि का अधिकतम विकास यानी लगभग लगभग सारे विकास जो है आपके किशोरावस्था में आकर पूर्ण हो जाते हैं। और मैंने आपको बताया था कि जो 90% Development है वो बच्चे के किशोरावस्था में आकर समाप्त हो जाते हैं। अब आने वाले समय में जैसे आप प्रौढ़ावस्था में बात करेंगे तो देखिए जब आप UP-TET की तैयारी करते हैं तो आपके पास अलग लेवल का नॉलेज होता है, और जब आप पीसीएस की तैयारी करते हैं तो आपके पास अलग लेवल का नॉलेज होता है। तो वो तो अलग बात है कि आपके सामने प्रॉब्लम किस तरीके के हैं, जितना बड़ा प्रॉब्लम होगा उतना ही आपका Development होगा। ठीक है, लेकिन प्रौढ़ावस्था में हम ये मानकर चलते हैं कि लगभग सभी का विकास पूर्ण हो चुका है। तो अगर आपसे ये पूछा जाता क्वेश्चन में कि विकास की किस अवस्था में बुद्धि का पूर्ण विकास हो जाता है, तो आप उस उस केस में आप प्रौढ़ावस्था के साथ जाते हैं। बट इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो आपका हो जाएगा किशोरावस्था कि अधिकतम विकास जो बुद्धि का होता है वो किशोरावस्था में आकर ही होता है। I hope आपको मैंने पॉइंट क्लियर किए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि इलेवेंथ क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा जा रहा है। तो इलेवेंथ क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि व्यवहारवादी ने कहा मुझे नवजात शिशु दे दो, मैं उसे डॉक्टर, वकील, चोर या जो चाहे बना सकता हूँ। मैं उसे डॉक्टर, वकील या चोर या जो चाहूँ वो बना सकता हूँ। मतलब व्यवहारवादी है, कोई साइकोलॉजिस्ट है व्यवहारवादी, जिन्होंने कहा कि आप मुझे एक नवजात शिशु दे दो, यानी नवजात शिशु दे दीजिए जब बाल्यावस्था में होता है, और उस बच्चे को वो डॉक्टर, वकील, चोर या जो चाहे बना सकते हैं। तो इस पर किस व्यवहारवादी साइकोलॉजिस्ट ने बात की है, तो वो है option number Freeman, option second है न्यूमैन, ऑप्शन सी है वॉटसन और ऑप्शन फोर्थ है हॉलजिंगर। तो स्टूडेंट जब हम अधिगम टॉपिक को पढ़ते हैं तो आप वॉटसन के बारे में भी जानते हैं, और दूसरी बात यह है कि जो psychology है, मनोविज्ञान है, वो आज की डेट में व्यवहार का विज्ञान है, ठीक। तो व्यवहारवादी जो साइकोलॉजिस्ट है वो आपके हैं, व्यवहारवादी के जो जनक है वो आपके वॉटसन हैं, ठीक। और वॉटसन साहब ने ये कहा था, अपने कथन दिए थे अपने स्टेटमेंट में, जो व्यवहारवादी का जो जन्म होता है, यानी व्यवहारवादी का जो जन्म होता है वो 1913 में माना जाता है, और उस समय जे we Watson साहब ने मनोविज्ञान को व्यवहार का विज्ञान स्थापित किया था, और उन्होंने ये तथ्य दिया था कि आप मुझे एक शिशु दे दो, कोई भी बच्चा दे दो, मैं उसको जो चाहूँ वो बना सकता हूँ। अगर आप कहेंगे कि इसे डॉक्टर बना के दिखाऊं तो मैं उसे डॉक्टर बना सकता हूँ, आप कहेंगे इसे वकील बना के दिखाओ तो मैं उसे वकील भी बना सकता हूँ, आप कहेंगे इसे चोर बना के दिखाओ तो मैं इसे चोर भी बना सकता हूँ, मतलब जो चाहूँ वो बना सकता हूँ। ऐसा उन्होंने इसीलिए कहा था क्योंकि उनको पता है कि जो बच्चा जिस फील्ड में उसे डेवलप करना है उसको उसका व्यवहार पता होना चाहिए कि उस फील्ड में डेवलप करने के लिए उसके व्यवहार में कैसे चेंजेस लाने होंगे। स्टूडेंट जो टॉपिक आप psychology में पढ़ते हैं, जो आप सीडीपी में पढ़ते हैं, इसका मेनली उद्देश्य यही है कि आपके व्यवहार में परिवर्तन हो जाए। जब आपके व्यवहार में परिवर्तन हो जाएंगे, जब आप ये छोटी-छोटी चीज़ें Development को डिटेल में पढ़ेंगे, जीन पियाजे के कॉग्निटिव Development थ्योरी को डिटेल में पढ़ेंगे, तो धीरे-धीरे आपका Development होगा। जब आपका Development होगा तो आपके सामने जो बच्चे होंगे उन बच्चे की एज के अकॉर्डिंग वो किस चीज़ को सोच सकते हैं, अभी किस एज में है, उनकी थिंकिंग एबिलिटी कितनी है, ये चीज़ें जब आप जान पाएंगे तो उन बच्चों को आप अच्छे से समझ पाएंगे, और जब आप बच्चों को अच्छे से समझ पाएंगे तो उनके अनुसार अपने आप को ढाल पाएंगे, और जब आप उनके अनुसार अपने आप को ढालेंगे, उनके लेवल पर पहुंचेंगे, उन्हें समझाने की कोशिश करेंगे, तो उनका Development बहुत अच्छे से हो पाएगा। तो जितने भी हम साइकोलॉजिस्टों को पढ़ेंगे आने वाले समय में या पढ़ते हैं, उनका सिर्फ और सिर्फ यही मकसद है कि आपके व्यवहार में चेंजेस आ जाए, आप ऐसे लगे कि आपने बीएड और बीटीसी बड़े ईमानदारी से रेगुलर क्लास अटेंड करके किए हैं और आपके व्यवहार में इस तरीके की बातें झलकनी चाहिए। तो इसीलिए ये टॉपिक आपसे पूछा गया है फरवरी 2016 में कि व्यवहारवाद ने कहा है कि मुझे नवजात शिशु दे दो, मैं उसे डॉक्टर, वकील, चोर जो चाहे बना सकता हूँ। ये कथन वॉटसन का है, ठीक है। और व्यवहारवाद का जन्म 1913 में हुआ है, यानी इससे पहले जो मनोविज्ञान है यह कुछ और नामों से जाना जाता था, लेकिन 1913 के बाद से मनोविज्ञान जो है व्यवहारवादी, व्यवहार का विज्ञान माना जाता है। और ये जो कथन है ये 1913 में दिया गया था और तब से वॉटसन को जो है व्यवहारवाद का जनक भी माना जाता है। I hope आपको इलेवेंथ क्वेश्चन भी क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं, पूर्वाग्रही किशोर या किशोरी अपनी डैश के प्रति कठोर होंगे। यानी कि जो पूर्वाग्रही किशोरी होते हैं और किशोर होते हैं, पूर्वाग्रही का मतलब होता है स्टूडेंट्स एक शब्द है, जब हम सामाजिक लैंगिक विकास को पढ़ेंगे तब आपको पता चलेगा पूर्वाग्रही क्या होते हैं। तो पूर्वाग्रही को अगर हम से बात करें पूर्वाग्रही के बारे में, तो पूर्वाग्रही का शब्द का मतलब होता है कि ऐसी धारणा जो सच्चाई से कोसों दूर है और जो चीज़ आपने धारण की है। जैसे हम पेरेंट्स से जो भी चीज़ें हम सुनते हैं कि लड़कियों को जो है वो स्कूल ज़्यादा पढ़ाई लिखाई नहीं करने चाहिए, यानी कि समाज से, सोसाइटी से हम कुछ चीज़ें सुनते हैं कि लड़कियों को जो है आने वाले समय में करना तो घर का काम काज ही है, तो उनको इतना ज़्यादा पढ़ाई लिखाई करके क्या होगा। तो इस तरीके की जो धारणाएं हैं उनको बोलते हैं पूर्वाग्रह, यानी कि जो आप पहले से धारण कर लेते हैं जिसका आपको ऑथेंटिक रीज़न पता नहीं होता है, सिर्फ आपने अपने समाज से, अपने सोसाइटी से जो शब्द सुनते हैं आप उनको हूबहू अपने लाइफ में फॉलो कर लेते हैं, तो इसी शब्द को हम बोलते हैं पूर्वाग्रही। ठीक है, तो पूर्वाग्रही किशोर किशोरी अपने डैश के प्रति कठोर होंगे, यानी कि डैश के प्रति, इस डैश में कौन सा वर्ड होगा, समस्या या जीवन शैली या संप्रत्यय या वास्तविकता। तो देखिए जो पूर्वाग्रही किशोर एवं किशोरी होती हैं वो अपने डैश के प्रति कठोर होंगे, तो वो अपने जीवन शैली के प्रति कठोर नहीं होंगे, वो अपने संप्रत्यय के प्रति कठोर नहीं होंगे, वो अपने वास्तविकता के प्रति कठोर नहीं होंगे, वो अपने समस्या के प्रति कठोर होते हैं। क्योंकि जो पूर्वाग्रही होते हैं, मान लीजिए किशोर और किशोर जो होते हैं, मतलब जो बच्चे एडोलसेंट पीरियड में होते हैं, उन बच्चों के सामने जब आपके समाज से या सोसाइटी से जिस तरीके की बनी हुई बातें, वो धारणात्मक बातें जो उन्होंने पहले से धारण की हुई है अपने पेरेंट्स से, और उन्हीं चीज़ों को वो सुनते हैं, तो इस स्टेज में बच्चा इतना अभी डेवलप होना स्टार्ट होता है, उसकी एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग अभी डेवलप होना स्टार्ट होता है, वो इतना मेच्योर नहीं होता है कि वो अपने पेरेंट्स से या अपने सोसाइटी के लोगों को अपनी तर्क शक्ति के आधार पर कुछ उन्हें बताएँ। तो इस समय सबसे ज़्यादा समस्याओं का जो सामना उन्हें करना पड़ता है वो पूर्वाग्रही यानी कि अपने जो पेरेंट्स होते हैं, अपने समाज के लोग होते हैं, उनकी बातों से होते हैं। तो पूर्वाग्रही किशोर किशोरी अपने डैश के प्रति कठोर होंगे। तो जब बच्चा किशोरावस्था में आता है तो मैंने अभी आपसे बात किया है कि वो अपनी समस्या को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं, अपनी समस्या को सॉल्व नहीं कर पाते, और जब समस्या को सॉल्व नहीं कर पाते तो उनके अंदर गुस्सा होना स्वाभाविक सी बात है। तो पूर्वाग्रही किशोर किशोरी अपनी किसके प्रति कठोर होते हैं, तो समस्या के प्रति। यही ऑप्शन इस आंसर का सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बात करते हैं स्टूडेंट्स, जैसे कि आपका थर्टीन क्वेश्चन है। थर्टीन क्वेश्चन है, शैशवावस्था में बच्चों के क्रियाकलाप होते हैं। देखिए जब बच्चा शैशवावस्था में होता है, आपको टाइम पीरियड पता है, बर्थ से लेकर टू ईयर इन्फेंसी स्टेज यानी शैशवावस्था है, और इस स्टेज में बच्चे के जो क्रियाकलाप होते हैं वो कैसे होते हैं, मूल प्रवृत्त्यात्मक होते हैं या संरक्षित होते हैं या संज्ञानात्मक होते हैं या फिर संवेगात्मक होते हैं। तो देखिए जब बच्चा जन्म से दो वर्ष की अवस्था में होता है तो ना तो उसका इमोशनल Development सही तरीके से हो पाता है, ना ही उसका कॉग्निटिव यानी मेंटल Development उतना ठीक तरीके से हो पाता है, और ना ही उसे संरक्षित मतलब किसी चीज़ को सेव करने की भावना विकसित होती है। वो मूल प्रवृत्त्यात्मक गतिविधियों को करता है। मूल प्रवृत्त्यात्मक का मतलब ये होता है कि जो गतिविधियां स्वाभाविक सी हैं, जो सभी बच्चे करते हैं, इसी तरीके की चीज़ें वो भी इस एज में करते हैं। तो इन्होंने आपसे क्वेश्चन में पूछा था कि शैशव अवस्था में बच्चों के क्रियाकलाप होते हैं, तो वो कैसे होते हैं, मूल प्रवृत्त्यात्मक होते हैं, यानी कि जो स्वाभाविक गतिविधियां हैं बच्चों के वो वही करता है। इस समय उसके अंदर अंडरस्टैंडिंग डेवलप नहीं हो पाती है कि वो कोई चीज़ सोचकर अपनी तरफ से कर पाएगा। तो जो उसकी स्वाभाविक बिहेवियर है जो बच्चे करते हैं वो वही करता है, वही उसी को ही हम बोलते हैं मूल प्रवृत्त्यात्मक। तो शैशव अवस्था में बच्चे के क्रियाकलाप कैसे होते हैं, मूल प्रवृत्त्यात्मक। नेक्स्ट क्वेश्चंस पर आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स और देखते हैं आपके लिए 14 क्वेश्चंस में क्या पूछा गया है। तो स्वकेंद्रित अवस्था होती है बालक के। स्वकेंद्रित का मतलब होता है स्टूडेंट्स स्वयं को केंद्र में रखना। तो स्वकेंद्रित अवस्था बालक किस स्टेज में करता है, तो देखिए ऑप्शन है जन्म से लेकर दो वर्ष, तीन से लेकर छह वर्ष, सात वर्ष से किशोरावस्था तक और किशोरावस्था।
तो स्वकेंद्रित अवस्था मतलब बच्चे स्वयं को केंद्र में रखते हैं। तो देखिए जन्म से लेकर दो वर्ष जो है इसमें बच्चे स्वयं को केंद्र में कैसे रखेंगे, इस समय बच्चे को पता ही नहीं है कि स्वकेंद्रित क्या है, ठीक है, और खुद को कैसे केंद्र में रखना है, क्योंकि अभी तो बच्चे का जन्म हुआ है, उसे उसे तो कुछ भी इस समय नहीं पता। नेक्स्ट है सात वर्ष से किशोरावस्था तक। तो जब बच्चा किशोरावस्था में आता है तो उसकी सारी लगभग लगभग Development 90% कंप्लीट हो चुके हैं, तो वो हर चीज़ में खुद को केंद्र में नहीं रखता, वो किसी की बातों को मानता भी है, जैसे टीचर की बातों को भी मानता है, अपने पेरेंट्स की बातों को भी मानता है, अपने एल्डर्स भाई बहन की बातों को भी मानता है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि बच्चा स्वयं को इस समय केंद्र में रखता है, इसका मतलब ये ऑप्शन भी गलत हो जाएगा, जन्म से लेकर दो वर्ष भी गलत हो जाएगा। और किशोरावस्था में ऐसा नहीं है कि बच्चा हर बात ही अपनी ही चलाता है, वो दूसरों की बातों को भी मानता है। लेकिन जब बच्चा तीन से छः वर्ष की अवस्था में होता है तो इसके अंदर इतनी समझ विकसित नहीं हो पाती है कि वो किसी की बातों को समझे। मतलब उसने अगर कोई चीज़ सोच लिया तो वो ज़्यादातर उसी पर ही अड़ा हुआ होता है और वही गतिविधियां करता है। ऐसा इसीलिए करता है, मान लीजिए आप बच्चे को लेकर मेले में जाते हैं तो मेले में बच्चे ने कोई खिलौना देख लिया। अब सपोज कीजिए कि आपके पास पैसा नहीं है, बट बच्चे को वो खिलौना चाहिए ही चाहिए, वो रोना स्टार्ट कर देगा। आप उसे खूब समझा लीजिए कि ये खिलौना बाद में खरीद लेंगे या अभी हमारे पास पैसे नहीं है, वो इस चीज़ को समझने के लिए तैयार ही नहीं होगा। तो इसका मतलब बच्चे को खिलौना चाहिए, चाहे आप किसी का पैर पकड़ कर पैसे लीजिए या फिर आप कहीं से उधार लीजिए, उससे बच्चे को मतलब नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि बच्चे ने केंद्र में किसको रखा, स्वयं को रखा, क्योंकि खिलौना जैसे दे देंगे आप बच्चे के हाथ में तो वो हंसना स्टार्ट कर देगा, उसका रोना बंद हो जाएगा। तो इसका मतलब उसे इस समय खुद की खुशी से मतलब है, दूसरों की खुशी से मतलब नहीं है। I hope आपको ये पॉइंट क्लियर हो गए होंगे कि स्वकेंद्रित अवस्था किस स्टेज के बालक प्रदर्शित करते हैं। तो तीन से छह वर्ष तक के बालक जो है स्वकेंद्रित अवस्था प्रदर्शित करते हैं। स्टूडेंट्स, इन क्वेश्चनों को इस टाइप के इस टाइप के जो कंटेंट है, इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है, वो जब आप जीन पियाजे की थ्योरी को पढ़ेंगे तो भी आपका क्लियर हो जाएगा। I hope आपको ये पॉइंट क्लियर हो गए होंगे, और अगर नहीं भी हुए हुए हैं तो हम इस तरीके के कंटेंट को जो है जीन पियाजे की थ्योरी में डिटेल में डिकोड करेंगे, जहां से आपको क्लियर हो जाएगा। I hope आपको ये पॉइंट भी क्लियर हो गए होंगे, और जब आप जीन पियाजे की थ्योरी को पढ़ लेंगे तब आपका जो Development से रिलेटेड बहुत सारे कॉन्सेप्ट जो है और अच्छे से क्लियर हो जाएंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं फिफ्टींथ क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा जा रहा है। तो फिफ्टींथ क्वेश्चन में पूछा गया कि माँ बाप के साए से बाहर निकल अपने साथी बालकों की संगत को पसंद करना संबंधित है। देखिए, माँ बाप के साए से बाहर निकलकर अपने साथी बालकों की संगत में पसंद संगत में रहना पसंद करते हैं किस स्टेज के बच्चे? तो किशोरावस्था के बच्चे, पूर्व किशोरावस्था से, उत्तर बाल्यावस्था से, शैशवावस्था से। तो शैशवावस्था तो बिल्कुल गलत है और उत्तर बाल्यावस्था भी गलत है। इसका मतलब किशोरावस्था से ऑप्शन में आपके लिए और पूर्व किशोरावस्था से। तो मैंने जैसे आपको बता रखा है कि किशोरावस्था में जैसे 12 से 18 वर्ष है, तो 12 से 18 वर्ष में आपको पता है।
कि 12 से लेकर 14 वर्ष पूर्व किशोरावस्था, 14 से 16 वर्ष मध्य किशोरावस्था, 16 से 18 वर्ष वर्ष जो है वो पश्च किशोरावस्था। तो जैसे जैसे बच्चा एक स्टेज से दूसरे स्टेज में जाता है तो वो अपनी प्रॉब्लम को solve करना सीख जाता है। इसका मतलब वो अगर इस समय मेच्योर होना शुरू करता है जैसे जैसे एक स्टेज से दूसरे स्टेजेस में जाता है, तो इसमें क्वेश्चन आपके सामने किशोरावस्था और है पूर्व किशोरावस्था। तो देखिए माँ बाप के साये से जब बा-, बच्चा बाहर निकलता है और अपने साथी बालकों की संगत में रहना पसंद करता है तो वो बच्चा किशोरावस्था में तो करता है, लेकिन अगर मैं बात करूँ पूर्व किशोरावस्था में करता है कि मध्य किशोरावस्था में या उत्तर किशोरावस्था में, तो बच्चा इस समय भी रहना पसंद करता है और इस समय भी रहना पसंद करता है और 12 से 14 में भी रहना पसंद करता है। लेकिन जब बच्चा 16 से 18 में पहुंच जाता है तो वो चीज़ों को समझने भी लगता है। रहना तो उसे पसंद हो सकता है बट फिर भी वो अपने आप को मैनेज कर लेता है और अपने माँ बाप की बातों को भी मान लेता है। लेकिन जब बच्चा स्टार्टिंग पीरियड में आता है किशोरावस्था में, तो वो ज़्यादातर अपनी प्रॉब्लम्स को उसे सही और गलत का सही तरीके से अंदाज़ा नहीं हो पाता है और वो ज़्यादा माँ बाप से भी लड़ पड़ता है। तो इसका मतलब अगर आपके सामने किशोरावस्था भी है और पूर्व किशोरावस्था भी है तो आप किसके साथ जाना पसंद करेंगे? पूर्व किशोरावस्था के साथ, क्योंकि इस समय बच्चा जो है उसे सही तरीके से किस तरीके से माहौल को एडजस्ट करना है ये सही तरीके से नहीं कर पाता, मतलब अपनी प्रॉब्लम को solve नहीं कर पाता है और वो अपने माँ बाप के साथ भी लड़ना स्टार्ट कर देता है। तो माँ बाप के साय से बाहर निकल निकल अपने साथी बालकों के संगत में रहना पसंद कब करता है? तो बच्चा पूर्व किशोरावस्था में करता है। अगर आपके सामने दोनों हैं तो आप पूर्व के साथ जाएंगे, अगर पूर्व नहीं होता तो आप किशोरावस्था के साथ जाते। I hope आपको पॉइंट क्लियर हो गए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि सिक्सटीन क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा जा रहा है। तो सिक्सटीन क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है कि बचपन का सांप्रतिक दृष्टिकोण की मान्यताएं हैं, यानी कि बचपन बचपन की जो सांप्रतिक दृष्टिकोण है, यानी कि जो सांप्रतिक दृष्टिकोण है उसकी मान्यताएं क्या है। तो बचपन की बात की जा रही है यहाँ पर, और बचपन के बारे में आप जानते हैं बाल्यावस्था में होता है। बहुत तरीके से बच्चे प्राप्त वयस्कों के बराबर हो जाते हैं, मतलब क्या बच्चे जो वयस्क होते हैं उनके बराबर हो जाते हैं? तो ये तो नहीं हो सकता। नेक्स्ट है बच्चों को युवा प्राप्त वयस्कों के रूप में सबसे अच्छा माना जाता है। अच्छा, प्राप्त वयस्क मतलब वयस्क की युवावस्था, इसका मतलब जब बच्चा बचपन में होता है तो वयस्क की युवावस्था कैसे हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट है बचपन आधिकारिक रूप से प्रतीक्षा अवधि है, मतलब क्या बच्चा जब बचपन में होता है तो वो वेट करता है कि हम धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट ऑप्शन है आपके लिए बचपन वृद्धि एवं परिवर्तन की एक अनूठी अवधि है। देखिए ये बात तो कुछ हद तक सही है कि जो बचपन होता है वो वृद्धि एवं परिवर्तन की एक अनूठी अवधि है, मतलब इस स्टेज में एक अनोखी अवधि है। इस स्टेज में क्या होता है कि वृद्धि और परिवर्तन यानी ग्रोथ भी बच्चे का बहुत तेजी से होता है और उसमें चेंजेस भी बहुत तेजी से आते हैं। तो बचपन जो होता है वो बच्चे का क्या होता है, वृद्धि भी होते हैं उसमें और परिवर्तन भी बहुत तेजी से होते हैं। तो ये कहीं ना कहीं अगर हम बचपन को एक अनूठी अवधि भी कहें तो कोई गलत नहीं। इसका मतलब बचपन का सांप्रा-, सांप्रातिक दृष्टिकोण, सांप्रातिक दृष्टिकोण की मान्यता यह है कि जो बचपन है वो वृद्धि एवं परिवर्तनों की एक अनूठी अवधि है। तो अगर हम ऑप्शन सी और डी में बात करें तो सबसे बेस्ट ऑप्शन आपका डी हो जाएगा। स्टूडेंट्स I hope आपको ये क्वेश्चंस भी क्लियर हो गए होंगे कि आपको क्वेश्चन किस तरीके से पॉइंट आउट करके ऑप्शनों को छांटना होता है, क्योंकि ऑप्शन सारे गलत नहीं होते बट उसमें जो बेस्ट ऑप्शन होता है वही आपका आंसर होता है। I hope आपको ये तरीका मेरा पसंद आया होगा कि हम जो है सबसे पहले विकास को कवर किए हैं, उसके बाद हमने विकास पर दो Practiceset कवर किए हैं, जिससे आपको ये अंदाजा हो गया होगा कि प्रश्न किस तरीके से पूछे जाते हैं। और उसके बाद हम एक UP-TET स्पेशल के नाम से सीरीज लेकर आए, जिसमें आपने 2011 से लेकर अब तक जितने भी प्रश्न Development से पूछे गए हैं, सिर्फ उन्हीं प्रश्नों का कलेक्शन था। ये 16 प्रश्न जो आपसे पूछे गए हैं, ये 16 के 16 प्रश्न आयोग ने किसी ना किसी पेपर में Development से रिलेटेड पूछे हैं। तो ये मेरा तरीका होगा, जैसे मैंने आपको फर्स्ट टॉपिक कवर कराए, इसी तरीके से मैं आपको वन बाय वन हर एक टॉपिक कवर कराऊंगा। आप जो है आपको कुछ नहीं करना, आप क्या करिए कि आप हर एक कंटेंट के नोट्स बनाइए और जो मैं आपको प्रैक्टिस करा रहा हूं इन लेक्चर्स को बहुत अच्छे से समझिए, सुनिए। तो जब आप इसको सुनेंगे और समझेंगे तो आपके प्रश्न गलत नहीं होंगे। मैक्सिमम प्रश्न आप जो है 27 plus marks, 30 out of 27 plus marks easily कर सकते हैं। और अगर आप C-TET का एग्जाम देते हैं तो आप C-TET में ये मानकर चलिए psychology आपकी लगभग लगभग 90 है, क्योंकि 30 number का तो आपका होता है सीडीपी और उसमें हर एक सब्जेक्ट्स के 15 number के होते हैं पेडागोजी, तो लगभग लगभग 90 मार्क्स के क्वेश्चंस आपसे जो है C-TET वाले पूछते हैं। और स्टूडेंट्स ये जो सीडीपी है यही आपको सिखाता है कि आपको पढ़ाना किस तरीके से, वो अलग बात है। जब आप पेडागोजी पढ़ते हैं, मैथ्स पेडागोजी, तो आपको मैथ्स के बारे में सिखाया जाता है कि मैथ्स को आपको कैसे पढ़ाना है। आप ईवीएस पढ़ाते हैं तो ईवीएस को कैसे पढ़ाना है, आप साइंस पढ़ाते हैं साइंस को कैसे पढ़ाना है, हिंदी पढ़ाते हैं तो हिंदी को कैसे पढ़ाना है। उससे रिलेटेड हर एक टॉपिक से 15 number है, लेकिन वो कहीं ना कहीं सीडीपी का ही पार्ट होता है कि आप सीडीपी में ओवरऑल पढ़ते हैं कि पढ़ाना किस तरीके से। तो अगर आप C-TET में देखेंगे 90 मार्क्स है, और अगर आप मेरे इस तरीके से Practiceset को solve करते हैं, मेरे कंटेंट को अच्छे से देखते हैं, तो आप 90 में 70 प्लस मार्क्स बहुत ही इजीली कर सकते हैं। बहुत ही इजीली आपको ये सारी बातें कहीं ना कहीं आपको सही करेंगे आप जब क्वेश्चन आपके सामने होंगे, क्योंकि जितना डिटेलिंग में मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं, इस डिटेलिंग से फायदा ये होता है कि आपकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो जाती है, और जब आपकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो जाती है तो आप जो है ज़्यादातर मैक्सिमम क्वेश्चंस में आप पॉइंट आउट करके बता सकते हैं कि इस क्वेश्चंस का ऑप्शन कौन सा बेस्ट है। और यही आपसे आयोग जानना चाहते हैं कि आपने चीज़ों को किस तरीके से समझा है। तो यहाँ पर रटने से कोई फायदा नहीं है, आपको चीज़ों को समझ कर चलना होगा। I hope आपको मेरा ये तरीका बहुत अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये तरीका अच्छा लगा और आपको ये क्लास अच्छी लगी है और मेरा वे आपको पढ़ाने का अच्छा लगा है, तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आप क्या मैं इसी तरीके से आपके समक्ष आता रहूं या कुछ चेंजेस करूं। अगर आपको कोई भी मुझे सुझाव देना है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स पर जाकर सुझाव दे सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा उस चीज़ को भी अपने बिहेवियर में चेंजेस करूं और मैं आपके सामने इसी तरीके से चीज़ों को पेश करूं। I hope आपको ये क्लास अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये क्लास अच्छी लगी है तो आप इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले जाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए, ताकि इसी तरीके के बेनिफिशियल वीडियो जब भी मैं आपके लिए लाऊं तो आपको टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन मिलते रहें। धन्यवाद। जय हिंद।